हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो? आशा करती हूँ आप बिल्कुल ठीक ठाक और स्वस्थ होंगे। आज आपका हिंदी का सुलेख लिखने का दिन है, तो आइए लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कठिन शब्द लेते हैं, मछेरिन। मछेरिन, आओ लिखना शुरू करें। मछेरिन, म सीधी लाइन लेंगे बेटा, आधे से ज़्यादा चोंच वाला म बनाएंगे, लाइन से लाइन तक। बेटा आपको लाइन के अंदर ही लिखना है। छ लाइन से थोड़ा सा नीचे से शुरू करेंगे। मच्छे, ए, ए की मात्रा बेटा, मच्छे रिन, हाँ जी रिन, र को छोटी की मात्रा आगे से, मच्छे रिन। हाँ जी बेटा, बोल के लिखिए, सुंदर लिखिए, ताकि आपको लिखने में आसानी हो, मात्रा की पहचान हो। मच्छेरिन, मच्छेरिन, म छ ए मच्छे रिन, र को कौन सी मात्रा आएगी बेटा? छोटी की आगे से, मच्छेरिन। तो आगे लिखेंगे बेटा हम सागर। हाँ जी सागर, सा सीधी लाइन आधे से ज़्यादा लेंगे, कर्व लेके इसको छोड़ देंगे, पतला सा कर्व लेंगे यहाँ से भी, सीधी लाइन, आ की मात्रा, ग चोंच वाला ग, र, हाँ जी र, सागर। बच्चा एक मुझे बात बताओ, सागर किसको कहते हैं? समुद्र को। वेरी गुड, सागर कहते हैं समुद्र को। मछेरिन, मछेरिन कौन होती है? मछलियाँ बेचने वाली। वेरी गुड। अब आपने दो लाइनें छोड़ के आपको ऐसे ही इसकी दोहराई करनी है, बोल कर लिखना है। और आगे हम लिखेंगे बेटा सुलेख। सुलेख में हम सीखेंगे मात्रा। पहले हम त से लेके न तक व्यंजन लिखेंगे और उसके ऊपर मात्रा लगाएंगे ए की और ए की, ठीक है। तो देखते हैं क्या लिख रहे हैं हम लोग बेटा। त, सीधी लाइन आएगी बेटा आपकी, बीच में थोड़ा सा ऊपर शुरू करेंगे इसको नीचे, त। अब ये देखो बेटा, त के ऊपर हम एक मात्रा बनाते हैं तो कौन सी मात्रा है ये? ए, ता ए ते, ते ए की मात्रा। थ मोटाई में गुलाई और ये हमारा नीचे से सी बनाएंगे। थे, The the बनाएँगे, द की गोलाई नीचे करेंगे। द द के ऊपर हमारी एक ही मात्रा। धे, ध बनाएँगे बेटा, गोलाई में बीच में से शुरू करेंगे, पीछे जाएँगे, सी बनाएँगे, ऊपर ले जाएँगे, एक ही मात्रा। धे। अब बनाएँगे हम न। ये हमने न बनाया, न के ऊपर हमारी एक ही मात्रा। तो ये क्या बोलेंगे बेटा हम इसको? ते, थे, धे धे, ने। ये हमारे बेटा बारह खड़ी हैं, बारह खड़ी में से ये हमारी एक ही एक मात्रा है, ठीक है। आगे बेटा आपको एक एक लाइन छोड़ के आपको इसकी दोहराई करनी है, बोल बोल के लिखना है। फिर से देखो, मैं दोबारा से आपको बता रही हूँ। फिर देखेंगे हम बेटा त, त, ये हमने त लिखा, त लिखा। अब बेटा ये एक मात्रा कौन सी है? एक ही, एक। अगर हम एक मात्रा और डाल देते हैं तो कौन सी मात्रा होती है? ए की दो मात्राएं, ए की दो मात्राएं। तो क्या बोलेंगे हम इसको? तय, तय, ठीक है। अब ये देखो हमने ये थ लिखा है, थ के ऊपर हमने अगर इसके दो मात्राएं लगाएंगे तो क्या इसकी आवाज़ आएगी? थ, ठीक है बेटा। आप देखो द, गोलाई करेंगे, नीचे आएंगे बेटा, इसको नीचे निकाल देंगे, ए की दो मात्राएं, ध, ठीक है, ध, हाँ जी बेटा, न। अब आप इन मात्राओं को एक एक लाइन छोड़ के लिखेंगे, ठीक है, और बोल बोल लिखेंगे। अब इसको हम बोल कर देख रहे हैं तो क्या बोल रहे हैं इसको? तै, तै, थे, धे, धे, ने। ये हमारी ए की दो मात्राएं हैं और आगे ये हमारी है ए की एक मात्रा। ते, थे, धे, धे, ने। ऊपर हमारे बेटा कठिन शब्द है मछेरिन और सागर। बोल के लिखिए बेटा, सुंदर लिखिए। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।